आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने Jio Phone Next में यहाँ पर डेटा सेवर को ऑन करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर अगर आप अपने फ़ोन में डेटा सेवर को ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन में जो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में डेटा यूज़ कर रहे होते हैं वो यहाँ पर बंद हो जाता है, जिससे कि यहाँ पर आप अपने डेटा को सेव कर सकते हैं इसे ऑन करके। तो यहाँ पर इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा नीचे नेटवर्क एंड इंटरनेट के नाम से। तो नेटवर्क एंड इंटरनेट पर क्लिक करिए। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन ही आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा नीचे एडवांस का। तो ऊपर काफ़ी सारे ऑप्शन है, WiFi, mobile network, SIM cards, airplane mode, hotspot और यहाँ पर एडवांस का एक ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक करिए। और उसके बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पर हॉटस्पॉट के नीचे डेटा सेवर, इस पर क्लिक करिए। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं इसके बारे में। और इसे ऑन करने के लिए ऊपर आपको मिल जाएगा यूज डेटा सेवर, यहाँ पर इस पर क्लिक करके आप इसे ऑन कर सकते हैं। और अगर आप इसे ऑन करेंगे तो ऊपर आपको इसका आइकन शो करा देगा, प्लस का आइकन, और यहाँ पर इस पर क्लिक करके अगर आप इसे बंद करेंगे तो वो आइकन रिमूव हो जाएगा। तो इस टाइप से आप डेटा सेवर ऑन करके, तो यहाँ पर आप डेटा सेवर को ऑन करके बैकग्राउंड डेटा को जो आपका यूज होता है उसे बंद कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।